रामचंद्र की सेना जिन्दाबाद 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 जिन्दाबा जहां पर आरसेपी सिंग का भविस्वागत किया जा रहा है और इतना ही नहीं आरसेपी सिंग जो है वो अलग-अलग जलो में जाएंगे और खुद को मजबूत करने की जो कवायत है वो आरसेपी सिंग की तरफ से की जाएगी इस वक्त जो जानकारी सामने आ रही है उसके मताबिक आरसेपी सिंग आज गोपाल-गंज पहुंच रहे है और आज की रात आरसेपी सिंग जो है वो गोपाल-गंज में ही बिताएंगे ऐसे में सबसे पहले आपको ये तस्वीरे दिखाते हैं कि किस प्रकार से ये भविस्वागत जो है वो आसेपे सिंग का किया जा रहा है रमचन्दर की सेना जिन्दा बाद जिन्दा बाद आसीपे सर जिन्दा बाद बता दे आपको कि आसीपे सिंग जो है उन्होंने जेडियू से शिफ़ा दे दिया हलागि कई तरह कि आरोप RSP सिंग पर लगाये गए जिसके बाद बेवाक अंदाज में RSP सिंग ने बकाईधा प्रेस कॉंफरेंस भी किया और ये भी RSP सिंग की तरफ से कहा गया कि जो आरोप उन पर लगाये जा रहे हैं वो बेबुनियाद है उनके परिवार को बेवजा घसीटा जा रहा है जुसके बाद अंतिम फैसला जो है वो आर्सीपी सिंग को लेना परा और आखिरकार जेडियू से आर्सीपी सिंग ने स्तिफा दे दिया बता दे आपको कि इस वक्त कई तरह की जो चर्चा है वो हो रही है कहा ये भी जा रहा है कि आर्सीपी सिंग अपने लिए एक नई जो संगठन है उसे भी बना सकते है या फिर ये भी हो सकता है कि आर्सीपी सिंग जो है वो बीजेपी के साथ चले जाए बहराल आगे RCP सिंग क्या कदम उठाते है ये तमाम चीजे जो है वो आने वाले वक्त के साथ पता चलेंगी लेकिन ये तस्वीरे सीधे जो अस वक्त सामने आई है वो सोनपुर की है जहाँ पर RCP सिंग का भवे स्वागत किया गया है और साथी जगा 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 जो है वो RCP सिंग पहुच रहे है जो उनके काड़ करता है जो RCP सिंग के चाहने वाले है वो RCP सिंग के सपोर्ट में और उनके साथ खड़े नजार आ रहे हैं और आज की रात RCP सिंग जो है वो गोपाल गंज में ही बिताने वाले है ऐसे में आगे भी RCP सिंग को लेकर क्या कुछ जान कहना होता है RCP सिंग का इन तमाम खबरों को लेकर जैसे ही कोई अपडेट या जानकारी सामने आएंगी हम तुरंट आप तक लेकर हाजर होंगे फिलाल के इतना ही जाद अपडेट के लिए आप जुड़े रहें नियूस फोर नेशन के साथ नमस्कार